आपने अभी तक कई तरह के पर्स के बारे में सुना होगा जो मेटल, लेदर और कपड़े वगैरह से बनते हैं, लेकिन पेरिस फैशन वीक में दुनिया के सामने एक ऐसा पर्स पेश किया गया जो 99% हवा से और 1% कांच से बना हुआ है। नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the nagari मीडिया का खास सेगमेंट गजब की बात। दुनिया भर में ऐसे कई सारे बैग मौजूद हैं जिनकी कीमत और खासियत यकीनन किसी के भी होश उड़ा दे। यानी इस पर्स में ऐसी खास तरह के कांच जैसे मटेरियल का अलावा किसी और चीज का इस्तेमाल नहीं किया गया है। इसे 2024 पेरिस फैशन वीक में कॉपरिन ब्रांड से लॉन्च किया गया था। सफेद क्लाउडी ट्रांसपेरेंट बैग को एक खास नैनो मटेरियल सिलिका एरोजेल नामक मटेरियल से उपयोग से बनाया गया है, जो पृथ्वी का सबसे हल्का और ठोस मटेरियल माना जाता है। इसका इस्तेमाल नासा स्पेस में डस्ट पार्टिकल्स को इकट्ठा करने के लिए किया जाता है। ये बहुत हल्का लेकिन मजबूत मटेरियल है जो वजन में 4000 गुना अधिक से बोझ भी उठा सकता है, लेकिन इसे बनाना आसान नहीं था। कॉपरिन बैंड ने इस पर्स को बनाने के लिए अमेरिकन यूनिवर्सिटी ऑफ साइप्रस से वर्चुअल आर्टिस्ट और रिसर्चर्स की मदद ली थी। इसे बनाने के लिए 15 अलग-अलग तरह के प्रोटोटाइप्स भी तैयार किए गए थे और फाइनली ये डिजाइन निकल कर आया था। रिसर्चर्स ने बताया कि मटेरियल बिल्कुल कांच की तरह महसूस होता है। अगर आप इसे टेबल पर गिराते हैं तो कांच के ग्लास टेबल पर गिरने जैसी ही आवाज आती है। इसके साथ ही कॉपरिन बैंड ने अपने Instagram हैंडल पर इसका एक वीडियो भी शेयर किया। पोस्ट में इस खास पर्स के बारे में बताया है। कंपनी के मुताबिक इसका वजन एक बल्ब के बराबर है। ये एयर स्वाइप बैग इस स्पेस टेक्नोलॉजी नैनो मटेरियल से बनी अब तक की सबसे बड़ी चीज भी मानी जा रही है, जिसका वजन 33 ग्राम है। हालाँकि ब्रांड ने अभी तक इस पर्स की कीमत के बारे में जानकारी नहीं दी है, लेकिन उनका मानना है कि भविष्य की तकनीक है जो अन्य प्रोडक्ट्स में भी इस्तेमाल की जाएगी। कंपनी ने इस पर्स की उपयोगिता के बारे में भी बताया। ब्रांड के मुताबिक इस पर्स में आप आईफोन और चाबी जैसी छोटी-मोटी चीजों को रख सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी नई और अनोखी जानकारियों के लिए देखते रहिए हमारा खास सेगमेंट गजब की बात the nagari मीडिया के साथ।